हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। घर और बाहर के ऐसे कुछ काम होते हैं जो काम कभी ख़त्म ही नहीं होते। अगर हम थोड़ा सा tips के थ्रू करें ना, वो काम एकदम से ख़त्म हो जाएगा और हम अपने लिए भी थोड़ा सा समय बचा सकते हैं। ऐसे ही कुछ छोटे छोटे useful kitchen tips share करेंगे, तो चलिए tips हम देख लेते हैं। पहला जो tips है, मैंने यहाँ पर ले लिया है गम। इस तरह का जो गम होता है हमारे बुक में या कॉपीज़ में हम फट जाते हैं तो लगाते हैं। कई बार इसका जो ढक्कन है ना, ढक्कन गुम हो जाते हैं। अगर हम इस तरह से इसको ढक्कन बिना ही रखेंगे ना, इसका अंदर जो गम है एकदम से सूख जाएगा और हमारा पैसे का भी बर्बाद हो जाएगा। तो किस तरह से हम रखें, ये जो गम है ना, ये सूखेगा नहीं और हम यूज़ कर पाएंगे। मैंने यहाँ पर ले लिया है बैलून, जो गुब्बारा होते हैं ना, छोटा सा एक गुब्बारा ले लिया है। फिर क्या करेंगे, इसका जो मुंह खो गया है ना ढक्कन, इस मुंह में इस गुब्बारे को इस तरह से लगा देंगे। इस तरह से लगाने से क्या होगा, इसके अंदर हवा नहीं पहुंचेगा और ये इसका अंदर जो गम है ना वो सूखेगा नहीं, हम दोबारा इसको यूज़ कर पाएंगे। तो tips अच्छे लगे तो अप्लाई करना। चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। tips है सुई में धागा डालना तो बहुत ही ज़्यादा झंझट वाला काम होता है। अगर हमारे घर में कोई बुजुर्ग लोग हो तो इसका एक तकलीफ़ और भी ज़्यादा होता है। तो किस तरह से हम सुई में धागा डालें, सेकंड में ही धागा डाल सकते हैं, छोटे से छोटे सुई में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमारे सभी के घर में टूथपेस्ट अवेलेबल होता है। थोड़ा सा आप टूथपेस्ट, कोई भी टूथपेस्ट ले लीजिएगा। फिर क्या करेंगे, थोड़ा सा ही चाहिए, थोड़ा सा टूथपेस्ट लेकर जो धागा है ना, धागा में जो मुंह है, धागा के मुंह में इस तरह से लगाकर हम छोड़ देंगे एक या दो सेकंड के लिए। इस तरह से अगर हम धागा में टूथपेस्ट लगाएंगे तो क्या होगा, जो धागा है ना एकदम से सख्त हो जाएगा। कई बार हम सुई में जब भी धागा डालना जाते हैं ना, धागा हिलता है और आसानी से हम धागा को डाल भी नहीं सकते हैं। इस तरह से अगर हम थोड़ा सा टूथपेस्ट लगाकर धागा को डालेंगे ना, आसानी से छोटे से छोटे सुई में हम धागा डाल सकते हैं। अच्छे लगे तो अप्लाई करना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। इस तरह का जो साग आते हैं ना हमारे घर में, हम तो सभी लोग खाते हैं। कई बार देखा जाता है ज़्यादा करके हम खरीद कर लेकर आए, उसको फ्रीज में रख देते हैं, लेकिन साग को अगर इस तरह से हम रखेंगे ना, साग अंदर में सड़ने शुरू हो जाएगा और हमारा सारा पैसा बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि साग में बहुत सारा पानी दे देते हैं। तो इसको हम कैसे स्टोर करके रख सकते हैं, पहले तो क्या करना होगा, साग का जो डोरी है ना उसको हमें खोलना होगा। देखिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक चाकू, चाकू की मदद से मैं इसको डोरी को इस तरह से काट लूँगी। फिर अच्छे तरीके से साग को ना हम इस तरह से देख लेंगे, अगर कोई घास वगैरह है या कीड़ा वगैरह है अंदर तो इसको पहले अच्छे तरीके से देखना पड़ेगा। इस तरह से हम बात छान लेंगे। फिर क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर ले लिया है एक पॉलीथीन। पॉलीथीन के अंदर इस साग को हम डाल देंगे। फिर इसका जो पॉलीथीन अच्छे तरीके से गीट लगा देंगे। फिर क्या करेंगे, चाकू की मदद से पॉलीथीन में छोटा-छोटा करके छेद लगा लेंगे। इससे क्या होगा, इसके अंदर अगर पानी आ जाएगा ना, आसानी से बाहर निकल जाएगा और हमारा साग लंबे टाइम के लिए हम फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं, साग हमारा ख़राब नहीं होगा। ये tips अगर अच्छे लगे तो ज़रूर अप्लाई करना, ज़्यादा ज़्यादा करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। अगला जो tips है फ्रेंड, मैंने यहाँ पर ले लिया है एक बर्तन और एक साबुन। हमारे घर में जो इस तरह का साबुन होता है ना, यूज़ करने के बाद एकदम से छोटा हो जाते हैं, हम फेंक देते हैं। ये साबुन हमारा बहुत सारा पैसा और हमारा काम करने का समय भी बचा देगा, दोनों ही बच जाएगा। क्या करेंगे, ग्रेटर, पुराना ग्रेटर की मदद से इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। चीज़ ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर ले लिया है दो चम्मच के करीब बेकिंग सोडा और एक चम्मच के करीब मैंने डिटर्जेंट पाउडर, थोड़ा सा विनीगर इसमें डाल रही हूँ। फिर क्या करेंगे, थोड़ा सा हम इसमें डेटॉल ऐड करेंगे। फिर अच्छे तरीके से हम इसको मिला लेंगे। हाथों की मदद से इसको इस तरह से हमें मिलाना होगा। ये जो मिश्रण हम तैयार कर रहे हैं ना, बहुत ही काम का है फ्रेंड। इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, इस तरह से अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। ज़्यादा अगर आप इंग्रेडिएंट्स देंगे तो सारा चीज़ आप ज़्यादा ज़्यादा करके दीजिएगा तो और भी ज़्यादा मिश्रण आप तैयार करके स्टोर करके रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक ढक्कन, जो कोल्ड ड्रिंक्स वाला ढक्कन होता है या कोई भी ढक्कन हो आप ले लीजिए। इसका, इससे क्या होगा, आपका क्वांटिटी का ध्यान रहेगा, छोटा बड़ा नहीं होगा। देखिए मैं दो जो सब बल बना रही हूँ, इसको हम कैसे यूज़ करेंगे तो चलिए देख लेते हैं। हमारा बल जो है ना एकदम से रेडी हो गया है। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक पॉलीथीन। मैं एक बॉल को यूज़ करूँगी और दूसरे वाला को रख दूँगी, बाद में यूज़ करूँगी। फिर क्या करेंगे, इस बॉल को इस पॉलीथीन के अंदर इस तरह से डालकर अच्छे तरीके से टाइट करके इसको बंद करना होगा। फिर क्या करेंगे, मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक रबर बैंड। रबर बैंड की मदद से अच्छे तरीके से हम बंद कर देंगे। और एक चीज़ हमें यहाँ पर करना होगा, यहाँ पर हमें छोटा-छोटा करके होल बनाना होगा पॉलीथीन में। मैंने एक सेफ्टी पिन की मदद से इसको इस तरह से होल बना लिए हैं। तो चलिए इसको हम कैसे यूज़ करेंगे देख लेते हैं। हमारे घर में जो इस तरह का पॉटी करने का जगह है ना, हम जब भी उसको साफ़ सुथरा रखते हैं, एक ही दो दिन में देखा जाता है एकदम से गंदा हो जाता है, बैड स्मेल भी आने लगता है और हम लोगों को भी बुरा लगता है। लेकिन रोज़ रोज़ क्लीन करने के लिए हम लोगों के पास समय भी नहीं होता है। किस तरह से हम इसको एकदम से फ्रेश बैक्टीरिया जो वायरस है वो एकदम से ना रहे, कोई भी दुर्गंध इससे ना आए, इसके लिए क्या करना होगा, इसका जो फ्लैश बॉक्स है ना, फ्लैश बॉक्स के अंदर इस तरह से हम क्या करेंगे, पॉलीथीन को डाल देंगे। देख सकते हैं इस तरह से डाल देंगे और थोड़ा सा पॉलीथीन के हिस्सा इस तरह से बाहर रख देंगे, क्योंकि इसका अंदर हम आसानी से पॉलीथीन जब ख़त्म हो जाएगा ना, ये चीज़ हम लगा सकते हैं अंदर डाल के। फिर इस तरह से हम जो बॉक्स है ढक्कन बंद कर देंगे। जब भी हम ये टॉयलेट को यूज़ करेंगे ना, फ्लश करेंगे, इस पानी के साथ वो मिश्रण भी हमारे खाना में चला आएगा। इससे क्या होगा, जो गंदगी है, बैड स्मेल है, वो एकदम से चला जाएगा। जब वो चीज़ ख़त्म हो जाएगा तो अब दोबारा बनाकर उस पॉलीथीन में डाल दीजिएगा, तो क्या होगा, रोज़ रोज़ आपका टॉयलेट क्लीन करने के झंझट ख़त्म हो जाएगा, एकदम से साफ सुथरा रहेगा। हम देख लेते हैं, हम जब भी इस तरह सा हैंगर यूज़ करते हैं ना, हैंगर में छोटा छोटा जो चीज़ होते हैं, मोजा या रुमाल, छोटा कपड़ा, हम इस तरह से ना धूप में सुखाने के लिए रखते हैं। कई बार देखा जाता है तेज़ जब हवा चलते हैं ना, हमारे छोटे छोटे कपड़े हो, मोजा हो, नीचे गिर जाता है। तो किस तरह से हम हैंगर में कपड़ा को सुखाए, हमारा जो छोटा कपड़ा है ना वो नहीं गिरेगा, एकदम से अटके रहेगा। इसके लिए क्या करना होगा फ्रेंड, मैंने यहाँ पर ले लिया है हैंगर। इस तरह से हम नहीं रखेंगे, मैं यहाँ पर ले लूँगी जो क्लिप होता है ना, कपड़ा सुखाने के क्लिप। इस तरह से मोजे या छोटा कोई भी कपड़ा अगर आप इस तरह से क्लिप पर लगाकर हैंगर में रखेंगे ना, आप आप देखिएगा बहुत सारा कपड़ा छोटे से हैंगर में आप सुखा भी सकते हैं और तेज हवा चलने के कारण आपका जो कपड़ा है ना नीचे नहीं गिरेगा। तो ये छोटा छोटा tips अगर थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे तो ज़रूर अप्लाई करना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। मेरे चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना।